दोस्तों दिन पे दिन Ev मतलब Electric Vehicle की जो डिमांड है ऑल ओवर the globe काफ़ी ज़्यादा बढ़ते जा रही है। और अगर आपको आज की डेट पे मशीन लर्निंग, Artificial intelligence या फिर Ev के ऊपर कुछ अच्छा कमांड है तो आपको आज की डेट में या फिर आने वाले फ्यूचर में इसका काफ़ी ज़्यादा एडवांटेज हो सकता है। तो दोस्तों आज की वीडियो में आपको मैं काफ़ी अच्छे ट्रेनिंग प्रोग्राम के बारे में बताने वाला हूं और इस ट्रेनिंग प्रोग्राम में आपको सॉफ्टवेयर के साथ साथ हार्डवेयर की भी ट्रेनिंग बिल्कुल फ्री पे मिलने वाली है। जी हाँ दोस्तों, अभी तक मैंने आपको जितनी भी ट्रेनिंग प्रोग्राम के बारे में बताया है उसमें ज़्यादातर आपको सॉफ्टवेयर की ट्रेनिंग बिल्कुल फ्री पे मिलती थी, लेकिन आज की वीडियो में आपको मैं जिस ट्रेनिंग प्रोग्राम के बारे में बताने वाला हूं इसमें आपको सॉफ्टवेयर के साथ साथ हार्डवेयर की भी ट्रेनिंग बिल्कुल फ्री पे मिलने वाली है और कुछ लोगों को कॉम्प्लीमेंट्री यहाँ पे बिल्कुल फ्री पे हार्डवेयर भी मिलने वाले हैं। तो कैसे आपको इसमें अप्लाई करना है, क्या इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, क्या क्या इस ट्रेनिंग प्रोग्राम पे होने वाला है, इसी के बारे में इस वीडियो में हम आगे डिटेल में बात करेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को जरूर लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और इस एफर्ट के लिए दोस्तों एक लाइक तो बनता है, क्योंकि अभी तक इस टॉपिक के ऊपर एक भी वीडियो यूट्यूब पे अवेलेबल नहीं है। तो अगर आप इस ट्रेनिंग प्रोग्राम के लिए अभी इनरोल होते हैं तो पूरे चांसेस है कि आप यहाँ पे शॉर्टलिस्ट हो पाओगे। बात कर ली जाए दोस्तों कि क्या आपसे इस ट्रेनिंग प्रोग्राम में कुछ तरह का स्कैम हो सकता है, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं ये जो ट्रेनिंग प्रोग्राम है इसे ARAI मतलब automotive research association of India और टेक्नो एस के द्वारा आप लोगों के लिए बिल्कुल फ्री पे अरेंज किया गया है। दोस्तों आप में से बहुत सारे लोग बाद में ये कमेंट करेंगे कि ये ट्रेनिंग प्रोग्राम फ्री नहीं है, तो मैं आपको यहाँ पे पहले दिखा दूं दोस्तों कि यहाँ पे इन्होंने साफ-साफ लिखा गया लिखा है दोस्तों कि ये जो ट्रेनिंग प्रोग्राम है इसमें आप इंटर्नशिप भी करने वाले हो। सबसे अच्छी बात यह दोस्तों कि आपको यहाँ पे ट्रेनिंग भी मिलेगी और आप इंटर्नशिप भी करोगे। और दोस्तों सबसे अच्छी बात यह है कि आप इसे घर बैठे हुए अटेंड कर सकते हो। वर्चुअल इंटर्नशिप यहाँ पे आपको करने का मौका मिल रहा है, ये बिल्कुल फ्री है। जैसे कि आपको इन्होंने बताया दोस्तों कि ये बेसिकली जो ये प्रोग्राम है ये नॉलेज इनहेंसमेंट के लिए यहाँ पे लॉन्च किए हैं, किसी भी तरह से फीस आपसे यहाँ पे नहीं ये लेने वाले हैं। बात कर लीजिए दोस्तों इसमें अप्लाई करने की लास्ट डेट क्या है और ये ट्रेनिंग प्रोग्राम कब स्टार्ट होगा, तो 15 दिसंबर से दोस्तों ये ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाएगा और इसमें जो रजिस्टर करने की टाइमलाइन है वो है दोस्तों 25 नवंबर। 25 नवंबर के पहले आपको इसमें अप्लाई कर देना है। थोड़ा मैं आपको टाइमलाइन के बारे में बता दूं दोस्तों, वो आप यहां पे देख लीजिए। 15 नवंबर से यहां पे रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हुआ था जो कि 25 नवंबर तक चलेगा। इसके बाद दोस्तों अगर आप इसमें सेलेक्ट होना चाहते हो तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले आपको एक टेस्ट देना होगा। जो लोग उसे क्वालिफाई करेंगे उन्हें ही यहाँ पे ट्रेनिंग मिलने वाली है और ये टेस्ट दोस्तों होने वाला है 30 नवंबर को। 30 नवंबर को ये टेस्ट होगा। उसके बाद दोस्तों जो रिजल्ट है वो 3 दिसंबर को आपको पता चल जाएगा। फिर आपकी जो ट्रेनिंग है ये 15 दिसंबर को स्टार्ट हो जाएगी। 3 वीक की ट्रेनिंग रहने वाली है जिसमें दोस्तों 30 घंटे से ज़्यादा आप लोगों को लाइव ट्रेनिंग मिलेगी, कुछ रिकॉर्डेड वीडियो मिलेंगे और इंडस्ट्री के एक्सपर्ट्स आपके साथ इस ट्रेनिंग को शेयर कर रहे होंगे। साथ में आप में से कई सारे लोगों को यहाँ पे फ्री पे कुछ हार्डवेयर कॉम्प्लीमेंट भी मिलने वाला है। दोस्तों ये ट्रेनिंग एंड हो जाएगी 5 जनवरी को। क्या इसमें पढ़ाएंगे ये भी मैं आगे वीडियो में बताता हूं, लेकिन इसके पहले दोस्तों अगर आप अभी तक जॉब की तलाश कर रहे हैं तो इंडिया की दोस्तों टॉप कंपनियां जो कि स्टार्टिंग पैकेज ही आपको 40 एलपीए तक का ऑफर कर देती है, ये अभी हायरिंग कर रही है। कई सारे लोगों का ये कमेंट होता है दोस्तों कि हमें कुछ अच्छे फील्ड में जाना है, तो दोस्तों आप सभी लोगों के लिए डेटा एनालिस्ट और बिजनेस एनालिस्ट के कुछ नए रोल निकले हुए हैं रीलेबल प्लेटफॉर्म पे, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। आपको क्या करना है, एक टेस्ट देना है। इस टेस्ट में दोस्तों आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछे जाएंगे जो कि एमसीक्यू क्वेश्चंस रहने वाले हैं, और इसमें अगर आप एक अच्छा स्कोर लाते हैं, मतलब यहाँ पे जो थाउजेंड मार्क्स का एग्जाम होगा उसमें 700 प्लस अगर आप मार्क्स लाते हैं तो आप इंडिया की टॉप कंपनी को ज्वाइन कर सकते हैं। और दोस्तों अभी तक कई स्टूडेंट जो कि टीयर टू टीयर थ्री में पढ़ते थे, इस एग्जाम को देके इंडिया की टॉप कंपनी को ऑलरेडी ज्वाइन कर चुके हैं। तो अगर आपने अब तक रीलेवल टेस्ट को बिल्कुल फ्री होने के बावजूद भी नहीं दिया है तो आप ये गलती मत कीजिए। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिलेगा, उस पर क्लिक कीजिए और इसके बाद दोस्तों उस डेट को चूज कीजिए जिस डेट पे आप ये टेस्ट देने का सोच रहे हैं। तो बात कर रहे थे दोस्तों हम इस Free Training प्रोग्राम के बारे में। बात कर लीजिए यार कि इस ट्रेनिंग प्रोग्राम में आपको क्या क्या नॉलेज मिलने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पे ना आपको मैंने जैसे बताया हार्डवेयर भी ये सिखाने वाले हैं। तो हार्डवेयर में आर्डुइनो बोर्ड के बारे में, माइक्रो कंप्यूटर के, माइक्रो कंट्रोल के बारे में आप ये पढ़, आपको ये पढ़ाएंगे, उसके साथ में प्रोग्रामिंग उसमें कैसे करनी है ये सब बताएंगे। वर्कशॉप्स आपके यहाँ पे होते रहेंगे AI पे, ML पे, इसके अलावा बेसिक साइंस पे, थ्री डी प्रिंटिंग के ऊपर आपको यहाँ पे नॉलेज मिलेगा। इसके अलावा Ev पे अभी क्या रिसर्च चल रहा है ये सारा चीज़ आपको यहाँ पे जानने का मौका मिलेगा। साथ में दोस्तों अगर बात कर ली जाए यार कि इसमें कौन-कौन से लोग अप्लाई कर सकते हैं, इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, तो ये जो अपॉर्चुनिटी है दोस्तों बेसिकली First year और Second year के Students के लिए निकाली गई है, जो कि साइंस, टेक्नोलॉजी या फिर इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हैं। लेकिन अगर आप इंटरेस्टेड होंगे दोस्तों तो आप भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन बेसिकली ये First year और Second year के स्टूडेंट के लिए है। अगर आप दोस्तों इसमें अप्लाई करना चाहते हैं, कैसे अप्लाई करेंगे वो मैं आपको बता देता हूं। एक और चीज़ दोस्तों, इसके लिए दोस्तों साइंस बैकग्राउंड से जो स्टूडेंट हैं वो अप्लाई कर सकते हैं, टेक्नोलॉजी से रिलेटेड जो पढ़ाई कर रहे हैं वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं, इंजीनियरिंग के अगर आप स्टूडेंट हैं, डिप्लोमा के स्टूडेंट हैं, आईटीआई के स्टूडेंट हैं, तो आप इसमें एलिजिबल हैं। बात कर लीजिए दोस्तों कैसे आपको अप्लाई करना है, मैं फिर से बता दूं, 25 नवंबर के पहले रजिस्ट्रेशन यहाँ पे आप कर लीजिएगा। रजिस्ट्रेशन करने के लिए यहाँ पे आपको एक लिंक दिया गया है, इसका लिंक यानी इस पर्टिकुलर पेज का लिंक भी आपको मेरे डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, जिसके बाद आप मेरी वेबसाइट में आएंगे, उसके बाद आपको वहाँ पे नीचे अप्लाई का बटन मिलेगा। अब आप आ जाएंगे टेक्नो की इस वेबसाइट पे और यहाँ पे दोस्तों आपको एक लिंक मिलेगा जिसपे आपको फॉर्म को फिल करना होगा। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे ना, ये फॉर्म आपके सामने आ जाता है। यहाँ पे इन्होंने एक और चीज़ लिखा है दोस्तों कि इसमें अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको टेक्नो एस ए आर इंडिया पे रजिस्ट्रेशन करना कंपलसरी है। ये लिंक आपको यहाँ पे मिलेगा, इस लिंक पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे एक और फॉर्म आपके सामने आना लग जाएगा। इंडिविजुअल यूजर सेलेक्ट करके इस फॉर्म को पहले पूरा फिल कर दीजिएगा, अपने ईमेल को जरूर वेरीफाई कर लीजिएगा। इसके बाद दोस्तों आपको वापस से इस फॉर्म पे आना है और यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखिएगा, आप जो ईमेल आईडी डालेंगे ना, वो ईमेल आईडी वही ईमेल आईडी होना चाहिए जो कि आपने टेक्नो एस पे रजिस्ट्रेशन करते समय डाला था। इसके बाद आपको इस फॉर्म को फिल करके सबमिट कर देना है। इसके बाद दोस्तों जो भी यहाँ पे लिंक आने वाला है इस एग्जाम से रिलेटेड, वो आपके रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पे भेज दिया जाएगा। फिर आपको एग्जाम देना होगा और आगे की डेट मैंने आपको ऑलरेडी बता दिए हैं कि किस डेट पे क्या होने वाला है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, दोस्तों के साथ भी इसे जरूर शेयर कर दीजिएगा। Thank you.